अंतराश्ट्रिय महला दिवस के उपलक्ष पर दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में दिल्ली पुलिस ने पहली अखिल भारतिय महला कराटे प्रत्योगिता 2022 आयुजित की। इसके समापन समारो में पुलिस आयुक्त राकेश अस्थाना ने मुख्यतिती के तौर पर शिर्कत की और सभी प्रतिभागियों का उत्सा बढ़ाया। इस टोनमेंट में देश के अलग-अलग राज्यों से आई कुल 444 महला खिलाडियों ने भाग लिया। प्रतियोगिता में हर्याना, दिल्ली और उत्रपदेश की किलाडियों ने सबसे ज्यादा स्वन पदक हासिल कर अपना दबदबा कायम किया। समारो के दोरान अलग-अलग श्रेणी में विजेता रही किलाडियों को पुलिस आयुक्त ने पदक, नगत पुरुसकार और इम्मुनिटी बूस्टर किट दे कर समानित किया। साथ ही ओपन कैटेगरी श्रेणी के विजेता प्रतियोगी को इलेक्ट्रिक बाक साइकल और रनर अब को नगत पुरुसकार प्रदान किये गए। इसके अलावा पुलिस आयुक्त ने चेंपियर्शिप में मौजूद सभी जजों रेफरी और प्रायोजकों को भी स्मृती चनल भेंट किये।